किसान भाइयों, किसान को थोड़ा बहुत धान भी लगाना चाहिए। ये देखिए आप, ये सात बीघे धान है राजेंद्र का। और ये गन्ना देखिए, गाँव का गोरा है, क्या लाजवाब खड़ा है, पौधा है, सारा खेत चारों चूड़ बराबर खड़ा है। ये भी सात बीघे गन्ना है, ये कृष्ण का है, कृष्ण सुनो महाराज सिंह। ये ढिंडार वाले हैं, ढिंडार से आकर रहे थे यहाँ। ये देखिए कितना बढ़िया गन्ना खड़ा, बहुत सुंदर गन्ना है। ऐसा गन्ना अगर लग जाए तो बल्ले बल्ले। भाई ये ये तो घमों का दिखा है इनका, राजू काजू का, लेकिन गोरा है, हो जाएगा बहुत बढ़िया। भाई ये भी गोरा है, ये गेहूँ का गन्ना है, बहुत प्यारा है। आज लग रहा बारिश पड़ जा। भाइयों ये भी फागण का गन्ना है, बहुत सुंदर। मंदाई हो गई एक बार इसकी। इस तरह के किसान बहुत अच्छा एवरेज ले लेते हैं। थोड़ी सी ज़मीन में अधिक पैदावार, ज़्यादा रकबा ना घेर के थोड़े रकबे में गन्ना बोलो, कुछ घटा दो रकबा, बाकी और फसल कर सकते हो। कुछ मेरे भाई क्या करते हैं, सौ के सौ परसेंट एक ही फसल बोते हैं और अगर वो पिट जाए तो बहुत बड़ा लॉस होता है। इसलिए थोड़ा सा फसल चक्र भी बनाना ज़रूरी है। भाइयों ये पट्टी गेहूँ की है, अच्छी खड़ी है। ये हमारे चाचा करण हैं परिवार में ही, उनका चक है। और ये देखिए गन्ना, इसकी मैंने वीडियो बनाई थी, ये तीस इंच पे है भाइयों, फागण का गन्ना। इसमें सारा काम ट्रैक्टर से किया, स्वराज सात सौ पैंतीस से। ये हल्का इसलिए रह गया कि परले खेतों के लिए आती थी। बाकी गन्ना देखिए कितना ज़बरदस्त है। ये तीस इंच पे था, बहुत अच्छा जमाव था इसका, आज भी अच्छा ही है। एक बार इस पर बंध जाएगा, बहुत अच्छी पैदावार होगी इस गन्ने की। इधर ये पेडी देखिए बहुत अच्छी खड़ी है। भाइयों मेरा मतलब वीडियो बनाने का ये नहीं है कि मैं आपका टाइम बर्बाद करूं, मेरा मतलब है मैं किसानों को जगाना। कुछ किसान भाई नहीं जाग पा रहे हैं, उनके नुकसान में चल रहे हैं। अगर किसान नहीं जागेगा तो क्या करेगा, ज़मीन बेचेगा? बताओ। अगर कुछ साइड बिजनेस नहीं है और खेती में भी वो कर नहीं पा रहा, तो एक दिन हालात ये होंगे कि बच्चों की जब शादी का टाइम आएगा या तो कर्जा हो जाएगा या ज़मीन बेचनी पड़ेगी। इसलिए मैं कहता हूँ, आप जो भी कर रहे हैं अपनी खेती में, अगर खालिश खेती में है तो पूरी मेहनत करो, पैदावार टॉप लो। भाइयों, ये खेत हमारे चाचा तार सिंह, उनके लड़के हैं बच्चू, ललित, अमित, तीन भाई हैं, उनका चक है ये। करीबन चालीस बीघा होगा। और ये लगा लो जी, बहुत बढ़िया पैदा लेते हैं तीनों भाई। पिछला खेत बंद गया इनका, ये गेहूँ का देखो कितना सुंदर खड़ा है। मैसी पैंतीस ट्रैक्टर है, उससे ज़्यादातर काम करते हैं। एक तो इन्होंने ये समरसेबल करके पाइपलाइन बिछवा ली अंडरग्राउंड, इसका बहुत फ़ायदा है। नालियाँ थी पहले यहाँ, कई कितने मीटर ज़मीन ख़राब हो जाती थी, वो सारी बच गई। तो ये भी बहुत अच्छा सिस्टम है। और इनकी पैदावार देखिए, ये खेत है, परले खेत हैं। ये चारा बो दिया, चारा भी किसान को ज़रूर बोना चाहिए, मोल लेने में बहुत दिक्कत होती है। ये इनका अपना ट्यूबवेल है। ये भाई ये पारस सनोप सतेंद्र परिवार में ये हमारे उनका खेत है। भाइयों इसने पोगा छोड़ा था, देखो कितनी अच्छी पेडी है। पोगो का गन्ना बहुत टॉप का होता है और बहुत अच्छा एवरेज आता है। अगर हमने मेहनत करके एक एक पोगा छोड़ दिया तो समझ लीजिए अगली जो पेडी की है हमारी कम से कम अस्सी परसेंट बचत है उसमें। ये देखिए कूड़ी बहुत अच्छी डाल रखी है इन्होंने, अपने खेत में डाल रखी है। बहुत से भाई सड़क पे डाल देते हैं। इसका एक फ़ायदा, अगर बारिश पड़ेगी तो इसका जो है ना अरक सारा ये जूस सा खेत में जाएगा, तो अपने खेत में डालनी चाहिए। बहुत अच्छा ऐसे ही करना चाहिए, रास्ता छोड़ के। भाइयों ये समाधि स्वर्गीय प्रधान नेपाल सिंह पुत्र श्री होशियार सिंह गांव पवरसा जी की है। इनका स्वर्गवास इक्कीस सात दो हज़ार चार को हुआ था। भाइयों ये एक योजना में प्रधान रहे, बहुत बढ़िया ईमानदार आदमी थे। मैंने कभी इनको गुस्सा होता नहीं देखा। हमारे ख़ानदान के हमारे रिश्ते में भाई लगते थे, बड़े भाई। और इन्होंने बहुत बढ़िया पाँच साल काटे। इनके चरित्र पर कोई दाग नहीं है। इतनी बढ़िया प्रधानी की इन्होंने। इनकी एक तारीफ़ थी, ठाड़े आदमी थे। इनके चेहरे पर हर वक्त मुस्कुराहट रहती थी, मुझे आज भी याद है। कभी गुस्सा नहीं होते थे। कोई भी गांव का विवाद हो गया, बड़े हंस के बड़ी खुशी से समझा के फैसला किया इन्होंने। ऐसे इंसान को हमेशा याद किया जाता है।
मैं नमन करता हूँ नेपाल जी को, जिन्होंने अपना कार्यकाल बहुत बढ़िया, कोई बुराई नहीं कर सकता, पूरा किया। इनकी समाधि इनके परिवार ने इनके यहाँ चक में ही सड़क के किनारे बनाई ताकि एक याद रहे। ये भी समाधि भी बहुत ज़रूरी चीज़ है, हमारे बड़ों की एक याद रहती है, वरना भूल जाते हैं लोग। किसान भाइयों, ये चक है मुकेश सनोब जगवीर सिंह। मुकेश हमारा भतीजा लगता है परिवार में। ये बहुत शौकीन बंदा है। पहले इसने गाड़ियाँ रखी, एक एम्बेसडर थी, वो गाँव में को जब ले जाता था इतनी स्लो पे पहले गियर में कहीं कीचड़ आ गया तो बहुत स्लो में निकालता था, और घर आने के बाद उसको धोना पालिश करना। आज भी इसके पास फार्म ट्रैक पैंतालीस है। मील में भी जाएगा गन्ने डालने तो वहाँ लाइन में अगर खड़ा हो गया कपड़ा लेकर उसके रिमो पे ट्रॉली पे भी कपड़ा मारने लगता है। दाग नहीं है, मैंने वीडियो डाली। वो ट्रैक्टर दस साल पुराना है, लोग कहते हैं ताऊ जी इस पर तो रंग करवा रखा, झूठ बोल रहे हो, मतलब हमारा यकीन नहीं करते। लोग कहते हैं पेंट करवा रखा, गलती लोगों की भी नहीं है। दस साल में तो अच्छा अच्छा का रंग उड़ जा, इंसान का उड़ जा, वो तो ट्रैक्टर है, तो उस पर ऐसे ही लगता है जब पेंट किया हो, लेकिन पेंट नहीं है। ऐसे मुकेश शौकीन है अपने चक्का। अब देखो जहाँ से चक शुरू हुआ, नाली पे घास नहीं है। हालांकि कुतुबपुर वालों की तरह झाड़ू तो नहीं लगा पाते। बाकी देखो दो साइड है यहाँ, एक तरफ ये खड़ी है सफ़ेद फूल, इसकी तरफ कोई फूल नहीं है। और ये चक बिल्कुल साफ, आगे तक बिल्कुल साफ है इसकी साइड। तो भाइयों इतना तो शौक़ करना चाहिए आदमी को। पेडी है बहुत सुंदर खड़ी है, ये हम कहीं है, बिल्कुल बहुत प्यारा खड़ा है। अभी मैं आगे और दिखाता हूँ। ये देखिए ट्यूबवेल पे बहुत सफाई है। ये अगला खेत भी मुकेश का ही है, लंबा चक चला गया पीछे तक और अच्छी फसल खड़ी है। तो मेरा किसान भाइयों ये बताना है, देखो अच्छे को अच्छा कहा जाता है, बुरे को बुरा। अगर हम किसान हैं, खेती कर रहे हैं, जिस तरह हम अपने घर में जब चूल्हा आगे बैठते हैं तो बोरी बिछा के या सफाई करके ही बैठते हैं। घर की महिलाएं अपने घरों में रोज़ झाड़ू लगाती हैं, कमरों में पोछा लगाती हैं और अपने दरवाजे के सामने सभी सफाई रखते हैं, पानी छिड़कते हैं। लेकिन मेरा मतलब यह है जैसे ये सफ़ेद फूल है, हालांकि इससे कोई नुकसान नहीं है आपकी फसल को, ना मैं बुराई कर रहा हूँ, इसको जड़ से काट दिया जाए। एक तो ये बीज नहीं बनेगा, जैसा ये कांग्रेस घास बताते हैं इसको, इसका बीज ख़त्म क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि इसको हम कोई ना कोई किसान ऐसा जो इसको नहीं पाड़ता। अगर इसका एक दो साल ख़त्म कर दें, अब ये भांग का पेड़ खड़ा है, ये किसी ने रगड़ा हुआ है भंगची ने, अगर हम ये कसम ना खाएं, ये सोच लें कि हम अपने चक के आसपास सफ़ेद फूल और भांग नहीं होने देंगे, तो शायद ये भांग वाले हरियाणा मतलब दूसरे स्टेट में तो जाएंगे नहीं, ना हरियाणा के यहाँ आएँगे तो धीरे धीरे कुछ नशा कम हो सकता है। और ये इतनी ख़राब है, अगर पशु चुग रहे हैं और ये भूल से मुँह में पेट चला जाए तो ये किस्म से खुजली करता है। तो इसका भी राड कटेगी और एक साफ़ सफ़ाई हो जाएगी, बहुत बढ़िया रहेगा। भाइयों, ये चक है सतेंद्र उर्फ़ लाला, सनोप तिलक राम परिवार में ही है हमारे, सतेंद्र भतीजा लगता है। ये इनका अपना चक है। ये देखिए ना, ट्यूबवेल पर कूड़ी डाल रखी है, बहुत अच्छा। आजकल जो पहले गोबर उठाया जाता था, खत्तों में डलता था, वो तो ज़माना ख़त्म हो गया। चूड़ी गोबर उठावे थी, सब बाहर नौकरी करने लगे। अब किसानों को उठाना पड़ता है। तो सबसे बढ़िया है, इसको अपना सुबह आओ बुग्गी में, गोबर रख लाओ, पल्ली बिछाओ, एक प्लास्टिक की होनी चाहिए ताकि बुग्गी ना गले। और ज़्यादा डंगर कोई रखता नहीं, दो या तीन तसले होता है, अपना फावड़े से भरो और खेत में लाओ और अपने खेत के कोने में तार दो और अपना फिर बुग्गी ट्यूबवेल पर धो के चारा घर को ले जाओ। तो ये बहुत बढ़िया सिस्टम है। और अपना ट्यूबवेल में देखो, सत्येंद्र ने जिस तरह एक कोने में डाल रखा, अपनी जगह छोड़ रखी है, तो बहुत अच्छा लग रहा है। जब कोई हमारा खेत खाली हो तो भैया बुग्गी लगाओ या ट्रॉली, इसे अपना भर के अपने खेत में डाल लो। तो बहुत बढ़िया सिस्टम है। तो दोस्तों, आज की वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। आपको मेरी बात कैसी लगी, हमारे भाइयों के खेत कैसे लगे? ये ओमपाल सिंह का खेत है गेहूँ का, बहुत प्यारा खड़ा है, देखो अच्छा खड़ा है गेहूँ का एक है। ऐसा गेहूँ तो एक तो होना चाहिए। बाजे के खूड़ चमकते हैं, टटेर सी अढ़ावे खड़े हैं, तो वो क्या होगा। ये अस्सी नब्बे कुंटल पे जाएगा जो मेरा आइडिया है, क्योंकि लास्ट में कटेगा जब मील बंद होगा तो बहुत अच्छा एवरेज देगा, क्योंकि जमाव बहुत अच्छा, कलर बहुत बढ़िया करने का। कुछ मेरे भाई कहते हैं ताऊ जी तो वैसे ही वीडियो बना कर डाल दे, भाई मैं वैसे नहीं डालता, अपने भाइयों के लिए मेहनत करता हूँ। देखो दोपहर के ग्यारह बज रहे हैं और मैं खेतों में घूम रहा हूँ, यहाँ कोई नहीं है जंगल में। मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि किसान को, हम किसान हैं ना, हम एक दूसरे को नहीं देखेंगे, एक दूसरे को नहीं जानेंगे तो हमें क्या पता लगेगा। मान लिया मैंने इन किसान को दिखा दिया, कूड़ी इनकी यहाँ पड़ी कोने में और आपकी पड़ी सड़क पे दगड़े में बहा फिर रहा, तो आपको थोड़ा महसूस होगा, आप उसको एक तरफ करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो इतनी काफ़ी है, नमस्कार।